तो सभी को बहुत बहुत नमस्ते, प्रणाम, ग्रेटिट्यूड। जैसे हम सबने एक साथ ऐसा कह सकते हैं कि जम कर वर्कशॉप को सक्सेस बनाया और समझा बहुत गहराई से मैट्रिक्स के तत्वों को और Event का जो टाइमलाइन है और हमारी खुद की जो प्रिपरेशन है किस लेवल की होनी चाहिए। तो बहुत लोगों ने कंट्रीब्यूशन भी किया और सराहा भी अपने फीडबैक के थ्रू भी। आ, कितनी गहराई से उनको ये टॉपिक भी टच हुई और उनको प्रेरणा मिली कि इस टाइमलाइन में उनको क्या करना चाहिए। तो आफ्टर हमारा जो ये एक स्पिरिचुअल सेक्लूजन टाइप का था जिसमें हमने टेकियोन का हेल्प लिया, खुद को हील किया और बाद में फिर रिजॉइन हो रहे हैं और एक सेशन को शुरुआत करने जा रहे हैं। तो उसका एक छोटा सा अपडेट तो सबके लिए बनता है, क्योंकि सभी ने हृदय से भी ग्रेटिट्यूड दिया, कंट्रीब्यूट किया, तो उन सब का हक है। सबसे बेस्ट चीज़ तो ये हम सबको पता चली कि इस दैविक Event का हम सब भागीदार बनने जा रहे हैं और हमारा एक एक दैविक योगदान तो इसमें कंफर्म है, हमको जो करना है। तो जो भी धीरे धीरे एक एक क्षण जो हम नज़दीक जा रहे हैं, Event के नज़दीक हो रहे हैं, तो सोर्स के थ्रू जो भी हमारे पास जो एनर्जीज आ रही है तो उसको हम कैसे ग्रहण करें और जहां हम फंसे हुए हैं, जिसको हम maya या तो युग का चक्र या तो मैट्रिक्स कहते हैं, उसको कौन से एक नेक्स्ट लेवल के विजडम से उसको समझें ताकि हमारे अंदर एक रियलाइजेशन आए कि हमको अब किस पे फोकस करना है, कौन-कौन से एनर्जीज हैं या तो meditation के प्रोसेसेस हैं जिसके साथ हमको एक डेली रूटीन बनाकर उसको आगे बढ़ाना है, खुद के consciousness को हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो पहला जो है हमने टॉपिक अनाउंस किया कि प्रिपरेशन फॉर द Event. तो प्रिपरेशन Event को अगर अच्छी तरह से समझना है तो हमारा रियलिटी जहाँ पे अभी हम सभी के अंदर एक स्पार्क आ रही है कि क्या करना है, क्या करना है, तो पहले तो ये समझ ले कि कौन सी वास्तविकता में है। तो उसको हमने आज टॉपिक अनकवर कर रहे हैं। प्रिपेयर फॉर द Event का जो पहला टॉपिक है वो है रियलिटी इन Quantum Matrix. सबने तो हेडलाइन देखकर ही चक्कर आना शुरू हो गया होगा कि टॉपिक कुछ था, ये कुछ अनकवर हो रहा है। इससे कैसे निकलना है, या तो मैट्रिक्स को तोड़ना है या समझना है, क्या करना है। इसीलिए ये टॉपिक को आज हमने आपके सामने लेकर आए हैं, Quantum Matrix. अभी तक जितने सारे टॉपिक्स हम सुन रहे थे या तो समझने का कोशिश कर रहे थे, वो मैट्रिक्स मूवी के थ्रू है, किसी और वेब सीरीज के थ्रू है, या तो एक ऐसी घटनाएँ जो हमारे पास्ट में कुछ चीजें हुई और किसी चीज को एआई मैट्रिक्स के नाम पे इंस्टॉल की गई, उसके थ्रू हम समझ रहे थे। अब क्या है, हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर ही कुछ ऐसे, ऐसा कह सकते हैं कि कुछ लूप होल्स हैं जिसके थ्रू आज हम समझने जा रहे हैं इस बहुत ही डीप और एक ऐसा कड़ी जो शायद अभी तक के हमारे consciousness के ये में, हमारे भारत में इस चीज को छेड़ा ही नहीं गया। तो मैं सबको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने फुल कंसंट्रेशन के साथ इस सेशन को सुनिए। जब ये सेशन खत्म होगा, शायद आपके पास वो जवाब होगा अपने प्रति कि मुझे तोड़ना है, समझना है, यहाँ से भागना है या तो बचकर निकलना है। तो Quantum Matrix क्यों कहा गया? तो Quantum Matrix का जो पहला जो कड़ी है उसको कहते हैं क्रिएशन, सृष्टि की शुरुआत का। अगेन हम अगर वेद को भी परखें या तो पढ़ें तो उसमें भी कहा गया कि स्रोत जो था या तो सोर्स जो था वो एक महाशून्य था, वहाँ कुछ नहीं था, ना उजाला था ना अंधकार था, कुछ नहीं था। सो सेम चीज को अगर हम quantum मैकेनिक्स में भी जो फिजिक्स जो है उसके थ्रू भी अगर हमारे यूनिवर्स को या तो किसी वस्तु पदार्थ के अंदर का जो गठन है, नहीं तो हमारे जो सेल्स हैं उसके अंदर ये सृष्टि की शुरुआत हुई कैसे, उसी में ही स्रोत छुपी हुई है, उसी में ही ये कुंजी छुपी हुई है कि मैट्रिक्स है कहाँ, वो कहाँ से ऑपरेट हो रही है। तो अगर उस स्रोत को अगर परखें तो जैसे मेरे ठीक सिर के ऊपर है एक सोलर सिस्टम जिसमें नौ ग्रह हैं और सूर्य के इर्द गिर्द वो घूम रहे हैं। बीच का जो स्ट्रक्चर है वो है एटम का, जिसमें न्यूक्लियस बीच में है और इलेक्ट्रॉन्स जो है उसके इर्द गिर्द थ्री डायमेंशनल स्पेस में वो घूम रहे हैं। और तीसरा जो है वो हमारा जैविक सेल, जिसको हम जैविक कोश भी कहते हैं, उसके अंदर भी एक सेंटर में एक चेरी के दाना जैसा एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, वो भी न्यूक्लियस है। तो आप इसमें से ये पता लगा सकते हैं लॉजिकली, सिंपली, अगर किसी को फिजिक्स भी नहीं आता है तो उनको भी समझ में आ सकती है कि इनमें कोई सामान्यता या तो समानता तो है। सिंप्लिसिटी के तौर पे एक चित्र के माध्यम से इतना तो समझ सकते हैं कि बोथ ऑल आर सेम। तो हम यहाँ से क्या देख रहे हैं, एक मैक्रो स्ट्रक्चर यानी कि बहुत ही विकसित या तो बहुत बड़ा स्ट्रक्चर से एकदम सूक्ष्म की स्ट्रक्चर तक भी हम सब सेम है। हमारा जो क्रिएशन है वो एकदम एक है, इसीलिए हम कहते हैं कि वी ऑल वन। हमारा सृष्टि का जो पॉइंट है वो इसी में ही समाया है। तो हम इस चीज को क्यों देख रहे हैं? क्योंकि Quantum Reality के अंदर क्वांटम क्यों कहा गया? क्वांटम का अर्थ है कि जो हर एक क्षण उसका रूप, स्टेज, टाइम और स्पेस के लिमिटेशन में, समय और परिस्थिति के अनुसार वो हर वक्त चेंज होता रहता है। जैसे हम महाभारत का भी सीरियल देखते हैं तो उसमें एक चक्र घूमता रहता है और वो कहता है कि मैं समय हूँ। वो समय का पहिया जो चलते रहता है वो एक्चुअल में बताता है कि वो Quantum Matrix है या तो Quantum Reality जो है, जो मेरे लिए है वो हो सकता है आपके लिए अलग है, हो सकता है तीसरे व्यक्ति के लिए और अलग है। तो इसी तरह हम इतने सारे एक ही चेतना में इतने सारे जो अलग-अलग विभक्त हो गए और हम अपने हिसाब से इस रियलिटी को भोग कर रहे हैं या तो भुगत रहे हैं। भोग यानी कि पॉजिटिवली एक अच्छा है, भुगत रहा है यानी कि वो उसमें त्रस्त है। तो इसी तरह इस डुअलिटी के अंदर इस Quantum Reality जो है ऑल टाइम बदलता रहता है, किसी के लिए स्थिर नहीं है। मेरे लिए आज अभी इस क्षण जो है शायद अगला क्षण पूरी तरह से अलग है। मेरा नेचर भी शायद थोड़ा बहुत अलग हो जाती होगी, मेरा बोलने का प्रक्रियाएं भी अलग हो जाती होंगी। वो इसीलिए है क्योंकि हम इस Quantum Reality में अपनी चेतना के अनुसार वो क्या करते हैं, वो चलायमान होते रहते हैं। तो इसी तरह अब आप अगर सौर मंडल को भी देखें, सूर्य स्थिर है।
और ग्रह जो है वो घूम रहे हैं। इस चीज को याद रखिए, क्योंकि आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे इसी में ही वो कुंजी छुपी हुई है, राज छुपा हुआ है। फिर बीच वाले स्ट्रक्चर में आते हैं, चित्र में आते हैं, वो क्या है? एक एटम का स्ट्रक्चर है या तो एटम का चित्र है जिसमें न्यूक्लियस स्थिर है और इलेक्ट्रॉन जो है वो घूम रहे हैं। सेम अगेन अगर सेल का स्ट्रक्चर देखें, कोश का जो गठन प्रक्रिया है उसके अंदर का जो न्यूक्लियस है वो स्थिर है, लेकिन उसके अंदर के जो सेल ऑर्गेनल्स हैं यानी कि कोशिकाओं का जो प्रक्रिया निर्वहन करते हैं, उन सब के स्ट्रक्चर जो है वो ऑल टाइम काम करते हुए चेंज होते रहते हैं। यानी कि उसके अंदर जो सेल ऑर्गेनल है कभी यहाँ है तो कभी वहां है, लेकिन सेल के अंदर का जो न्यूक्लियस है वो एक जगह ही है। अब आते हैं आगे, एक और कदम आगे जब देखते हैं इसी एटम को, यानी कि सूक्ष्म से, से सूक्ष्म जितना अगर स्ट्रक्चर को देखें वो हमारे लिए एक इजी माध्यम होगा, एक सरल माध्यम होगा जिसके थ्रू हम इसको समझ सकते हैं। एटम के अंदर है क्या? एटम का जो गठन है वो सिंपली इलेक्ट्रॉन उसके चारों साइड घूम रहे हैं, उसके अंदर न्यूक्लियस बैठा है, लेकिन न्यूक्लियस भी दो अलग-अलग ऊर्जा के पार्टिकल से बनी है। एक का नाम है न्यूट्रॉन, एक का नाम है प्रोटॉन। न्यूट्रॉन जो है वो उसका कोई कैरेक्टरिस्टिक ही नहीं है, यानी कि वो ना नेगेटिव है ना पॉजिटिव है, वो सिर्फ क्या करता है, वो सिर्फ इसको ऊर्जावान करता रहता है एटम को। और प्रोटॉन क्या है, प्रोटॉन का पास हमेशा क्या करता है, वो हमेशा ले सकता है, यानी कि एक्सेप्टिंग स्टेट में है, ग्रहण करने का स्थिति में है। और इलेक्ट्रॉन क्या है, हमेशा देने की स्थिति में है, यानी कि नेगेटिव चार्ज है उसका। बट शुरू अगेन मैं वो कहता हूं, टॉपिक Event की थी, आज फिजिक्स की क्लास क्यों लगाई जा रही? क्योंकि इसी कण में ही हमारा मैट्रिक्स का राज छुपा हुआ है। क्योंकि ये जो न्यूक्लियस का जो गठन है, जहां पे न्यूट्रॉन का कोई रोल ही नहीं है, लेकिन वो ही ऊर्जा देता है। और प्रोटॉन जो है हमेशा हर ची, एक चीज को, इलेक्ट्रॉन के हर एक एनर्जी को वो खींचता है। तो यहाँ पे न्यूट्रॉन का क्या क्वालिटी है या क्या एक्टिविटी है? न्यूट्रॉन का काम यह है सिर्फ ऊर्जा देना, एटम के अंदर, यानी कि ऊर्जा को पैदा करना। वो कैसे करता है? खुद टूटता है और खुद के अंदर जो विघटन प्रक्रियाएँ होंगी वहाँ से क्या करता है, एक प्रोटॉन को वो तैयार करता है, यानी कि बनाता है, एक इलेक्ट्रॉन को बनाता है और एक एनर्जेटिक पार्टिकल को बनाता है, यानी कि ऊर्जा के एक कण को पैदा करता है। उसको कहते हैं एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल। तो यही जो प्रक्रिया है ये क्या करता है, एटम के अंदर ये एक इनफाइनाइट लूप बनाता है, मतलब सतत चलने वाला एक ऐसा प्रक्रिया जो कभी थमता ही नहीं है। क्या हमारा वास्तविकता ऐसा नहीं है? क्या हमारा मैट्रिक्स ऐसा नहीं है? बिल्कुल ऐसा ही है। अब आगे बढ़ते हैं कि इस जो थ्योरी को या तो ये सारे नियमाना नियमावली जो बोलते हैं, इसको कौन बनाया? यहाँ पे जितने साइंटिस्ट बैठे हैं, 1917 के साल में, 1917 में क्या हुआ कि इनके अंदर एक सीक्रेट मीटिंग हुई, जहाँ पे ये मीटिंग 3 महीना तक चला और वहाँ पे फाइनलाइज हुआ कि ये क्वांटम थ्योरी को पाठ्यक्रम में सारे विषय वस्तु में रिलीज किया जाए, बहुत छोटी-छोटी मात्रा में। क्यों? क्योंकि इनमें से जो बहुत सारे महानुभाव पहले बेंच में बैठे हैं, आपको जानकर हैरानी होगी, वो सारे नोबेल प्राइज विनर हैं और सारे के सारे के नाम साइंटिफिक सीक्रेट सोसाइटी में है। यानी कि इन लोगों ने मिलकर हमारे एजुकेशन सिस्टम हो, इकोनॉमी सिस्टम हो, फाइनेंस हो, जितने सारे सिस्टम क्रिएट की गई, उनके अंदर ये क्वांटम थ्योरी को एक ऐसा बीज बनाकर डाला गया ताकि हमारे अंदर डेवलपमेंट या तो एक जो विकासवादी जो एक मनोभाव हमारे अंदर अभी भी है कि हमको आगे ही बढ़ते रहना, उसका बीज इस क्वांटम थ्योरी में डाला गया। वहाँ से क्या चीज की शुरुआत हुई? हमने जब ये पता किया कि न्यूट्रॉन जब एक ब्लास्ट होता है उसके अंदर एक एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल बनाता है, वो असल में है क्या? वो असल में एक एंटी मैटर है। एंटी मैटर यानी कि अपदार्थ, यानी कि आप अगर सृष्टि के तत्वों को समझें तो हर एक वस्तु वो पदार्थ से ही बनता है, उसका मैटर से ही बनता है। तो इससे तो यही पता चलता है कि वो स्रोत का एक कण है। तो ये एंटी मैटर है क्या? एंटी मैटर ऐसा है कि उस पार्टिकल को अगर आप हासिल कर गए तो आप उसमें से इनफाइनाइट रियलिटी या तो इनफाइनाइट चीजें बना सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर सृष्टि का वो बीज है। तो ये क्या करता है कि हर एक जो जिस एटम के अंदर ये प्रक्रिया चलती रहती है इनफाइनाइट की तरह, वो क्या करता है, ये प्रोसेस को इनफाइनाइट टाइम तक चलाते रहता है और क्या करता है, एनर्जी को क्या करता है, ब्लास्ट करके निकालता है और जो प्रक्रियाएं जो बनी उसके अंदर से एनर्जी को सक करती है। तो इसको कहते हैं एंट्रोपी। एंट्रोपी यानी कि एनर्जी को किसी और एक सिस्टम से बाहर, बाहर से अंदर की तरफ खींचना। तो इससे क्या होती है कि जो सिस्टम के अंदर ये प्रोसेस चल रहा है उसी का ही एनर्जी खींच रहा है। तो जब आपने वर्कशॉप सुना, हमारे तमाम सारे मैट्रिक्स के जो सेशंस जो लास्ट टाइम हुए थे उसको सुना, तो उसमें हमने एक चीज पता किया कि हमारे इस मैट्रिक्स के अंदर, चाहे धरती में हो, चाहे किसी भी जीव के अंदर, किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर, एक सब क्वांटम anomaly करके एक anomaly है। anomaly इन द सेंस जिसका कोई स्रोत नहीं, जिसका कोई पहचान नहीं, बस वो है। तो उससे हमने पता किया था कि ये सब क्वांटम anomaly जो है वो हमारे ही एनर्जी को सक करता है और हमारे सामने क्या करता है, अनगिनत रियलिटी प्रकट करता है। और वो किससे एनर्जाइज होती है? हमारे ही एनर्जी से। और वो कहाँ एनर्जी है, वो आगे वाले स्लाइड में हम जानेंगे वो एनर्जी है कहाँ। तो अभी तो पता चल गया कि ये सब क्वांटम anomaly भी एक ऐसा क्वांटम पार्टिकल है या तो एक अचरज चलने वाली ऐसी प्रक्रिया को ये ऊर्जावान करता रहता है जहां पे एक प्रोसेस को चलाते रहता है। और उससे हमको ये तो पता चला कि जो रीइंकार्नेशन का जो प्रोसेस है, यानी कि जन्म मरण जो ऑल टाइम जो चलते ही रहता है, ये उस प्रोसेस को ये ऊर्जा देता है। और हमारे अंदर थॉट प्रोसेस में बैठकर वो क्या करता है, हमारा रियलिटी को वो बदलना शुरू कर देता है। तो इसी परिप्रेक्ष्य में अभी बहुत सालों से, करीब करीब सत्तर सालों से यूरोप के अंदर एक बहुत बड़ा इंटर गवर्नमेंट का एक ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे तमाम सारे देश, जिसमें उनके वेबसाइट में भी वो रिपोर्ट है कि इसमें 35 बड़े-बड़े देश जो है वो गवर्नमेंट इसमें इन्वेस्ट करते हैं। और यहाँ पे क्या करते हैं कि इसी एंटी मैटर के पार्टिकल को हासिल करने की प्रक्रियाएं या तो कोशिश चालू है। और उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है सर्न। सर्न क्या करता है, इस रिसर्च सेंटर के अंदर जो मेरे ऊपर एक फोटो है वहां पे आप देख पा रहे होंगे कि एक बहुत बड़ा पाइप है।
ये दिखने में तो इतना छोटा सा इमेज लगा रहे हैं, बट ये पाइप के अंदर ऑलमोस्ट 20 से 21 जन का ऊंचाई है, इतना बड़ा ये पाइप है। और उसके अंदर क्रायोजेनिक यानी कि बहुत निचली स्तर की टेम्परेचर को क्रिएट करके धरती के कम से कम 1500 मीटर नीचे ये एक बॉम्बार्ड किया जाता है, जहां पे न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉन को बॉम्बार्ड करके वहां से पैदा होने वाली एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल को हासिल करने का यहाँ पे रिसर्च की जाती है। और इस एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल को लेकर करने क्या वाले हैं? करने ये वाले हैं कि सृष्टि का जो स्रोत का समय है, जिसको हम बिग बैंग भी कहते हैं बहुत सारे थ्योरिटी में, एक वो थ्योरी ही है, बट उसका एग्जाम्पल लेना बहुत जरूरी है क्योंकि उसमें भी बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको ये रिवर्स कर सकता है। जैसे कि एटम के अंदर ये एक इनफाइनाइट प्रोसेस को बना सकता है, इसी तरह एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल सर्न में अगर एक बार ये हासिल हो गई तो ये सृष्टि का जो स्रोत है उस चीज को भी रिवॉल्व या तो बदल सकते हैं या तो वापस पीछे ले जा सकते हैं फॉर ए बेटर रियलिटी। तो यहाँ पे हमने क्या समझा, इस छोटी सी जो फिजिक्स का जो हमने एक एग्जाम्पल दिया, इससे हमको तो इतना तो एक मालूम हो गया कि जो प्रक्रिया एटम के अंदर चल रही है क्या इंसान के शरीर में भी है? जी हाँ है। जैसे कि हम एग्जैक्टली कोरिलेट कर सकते हैं, न्यूट्रॉन का जो क्वालिटी है वो हमारा माइंड है, यानी कि माइंड क्या करता है, ऑल टाइम थॉट्स को जो क्या करता है, या तो चिंता को प्रकट करता है और हम हमको विवश कर देता है उस चीज के प्रति ऊर्जा या तो हमारी सोच विचार प्रकट करने के लिए। प्रोटॉन क्या है? प्रोटॉन हर चीज को एक्सेप्ट करता है, यानी कि हमारा बॉडी है वो। और सोल क्या है? वो सोल है वो हमारा ये इलेक्ट्रॉन जो सतत घूम ही रहा है इस जन्म मरण के चक्कर में। और वो अगर हम ये कहें कि ये यहाँ पे न्यूक्लियस है कहाँ, प्रश्न ये अगर उठे तो न्यूक्लियस क्या है? ये माइंड और बॉडी का ये कॉम्प्लेक्स है। और माइंड बॉडी का कॉम्प्लेक्स का अगर हम अगर उचित उदाहरण दे सके तो वो हमारा ये धरती का गोला है। मैं कोर की बात नहीं कर रहा हूं, let me be clear, very specific, core का बात नहीं, सिर्फ धरती का गोला जहां पे हम ज-, जन्म होते हैं और मर जाते हैं। ये भी एक बॉडी है धरती का, और उसका जो सोल है वो है उसका कोर। यानी कि इससे आप पता लगा सकते हैं, जो हम इस मैट्रिक्स से त्रस्त हैं, ये धरती भी इस मैट्रिक्स से त्रस्त है। उसका भी सोल जो है वो फ्री नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर इस मैट्रिक्स का मैटर का ये एनर्जी उसको ढक के रखा है और उसके अंदर ये एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल को ऐसे चलायमान किया हुआ है कि हमारे थॉट से निकलने वाली हर एक ऊर्जा को यहाँ हार्वेस्ट की जाती है। हार्वेस्ट यानी कि खींचा जाता है, फसल की तरह उपजाया जाता है और उससे निकलने वाली ऊर्जा से ही हमारे आगे का रियलिटी बनाया जाता है। तो कैसा ये कैद खाना है देखिए कि जो ट्रांस ह्यूमन का अभी हम बात करते हैं, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम बात करता है, और अभी जो consciousness की यात्रा में हम ये तो समझ पा रहे हैं कि इंसान को आगे जाकर बैटरी बनाकर यूज करेंगे, अभी भी इंसान बैटरी से ज्यादा कुछ भी नहीं। इस कॉन्सेप्ट के अनुसार आप एक बार दोबारा इस सेशन को सुनिए, फिर आप एक बार मनन कीजिए कि धरती के साथ-साथ हम यहाँ मुक्त नहीं हैं। हमको हमारी ही एनर्जी से हमारा ही रियलिटी हमको दिखाई जाती है, थाली में सजा कर दिखाई जाती है, और तमाम सारे सुख सुविधाओं को, जिसको हम सुख सुविधा कहते हैं, उसके अंदर हम पलते हैं, बढ़ते हैं और मरते हैं, और अगेन इलेक्ट्रॉन की तरह इस सतत प्रक्रिया में भाग लेते रहते हैं। तो जब ये पता चल गई कि माइंड बॉडी और सोल का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे एटम के अंदर भी बहुत अच्छी तरह से लागू होती है, तो ये जो anomaly है वो anomaly क्या करता है, जो सब क्वांटम anomaly, क्योंकि आपको जानकर ताजुब होगी ये एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल भी एक सब सब क्वांटम पार्टिकल है या तो सब एटॉमिक पार्टिकल है। और हमने मैट्रिक्स वाले सेशन में ये भी जाना कि ये सब क्वांटम anomaly भी एक सब क्वांटम पार्टिकल है। कितनी समानता है देखिए। जैसे जैसे चेतना आगे बढ़ती है या थोड़ा द्वार खुलता है, सारे के सारे कड़ियां मिल, मिलना शुरू हो जाती है। तो उससे हमको ये पता चल गया कि यही है जो इस लूप को चलाते रहता है इनफाइनाइट टाइम्स। तो प्रश्न ये पैदा होता है कि चेतना है कहाँ यहाँ पे, वेयर इज द consciousness? क्या हमारा चेतना यहाँ पे काम नहीं कर रही है? उसका भी सोल्यूशन है।
ये है उसका स्ट्रक्चर। जब हमारा चेतना, आपने तो प्रवीण जी के बहुत सारे सेशन सुने होंगे जहाँ पे वो मैप ऑफ consciousness को बहुत ही सरल माध्यम से वो समझाते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो ग्रेट अवेकनिंग चैनल पे मैप ऑफ consciousness का बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है। तो उस परिप्रेक्ष्य में ही अगर देखें तो जो बाहर का जो त्रिकोण है वो है हमारा जनरल जो ह्यूमन का जो स्ट्रक्चर है, जो आम आदमी है, सिंपल भाषा में अगर कहें, उसको ना सोर्स से कोई लेना देना है, ना स्पिरिचुअलिटी से कोई लेना देना है, वो सिर्फ अपना काम करके घर चलाकर खुश है, बट वो भी मैट्रिक्स के अंदर फंसा हुआ है। तो उसका consciousness है कहाँ? आप देख पा रहे होंगे consciousness एक कोने में है, टाइम स्पेस का एक बंधन है जो दूसरे कोने में है, और सोर्स को अपने ऊपर रखा है उसने। तो उससे क्या होता है कि हमेशा एक पिरामिड का स्ट्रक्चर बनता है जहां पे वो भगवान ऊपर है कहकर वो ऊपर ही हाथ जोड़ता रहता है, और उसका consciousness जो है वो नीचे के स्तर में है, और समय और परिस्थिति में वो ऑलमोस्ट पूरा बंधा हुआ है। उसमें जैसे वो मतलब उससे बाहर की चीजें वो सोच ही नहीं रहा। लेकिन जैसे जैसे हम चेतना से ऊपर उठते हैं और हमारी चेतना को हम जब एक साथ एक फोकस करके सेंट्रलाइज करते हैं, that is centralize state of consciousness, मतलब एक केंद्रित होकर चेतना को अगर हम आगे बढ़ाएं तो हमको ये चीज फील होना शुरू हो जाता है कि जो बॉडी है वो वही ब्रह्मांड है। यानी कि हम वही कहे उपनिषद में कि यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, यानी कि बॉडी को हम समझ जाते हैं ये एक मंदिर है, ये ही ब्रह्मांड है, यही मेरा सृष्टि है, मैं खुद इस सृष्टि में हूं। और जो माइंड है, जहां consciousness पहले था उस स्थिति में माइंड आ गया, यानी कि mind is a very bad friend but can be helpful in any way, just like ego. और इसमें क्या हो गया, इंडिविजुअल माइंड जो है यहाँ पे हमने उसको अलग एक कॉर्नर में रखा और उसको जब चाहे हम जिस माध्यम में चाहे उसको उपयोग कर सकते हैं। और जहां पे हमने सोर्स को सोचा था कि एक भगवान बोलकर है, वहां पे हमारा रियलाइजेशन आ गया कि ये मेरा सोल ही है, वो मेरा ब्रह्म ही है, जिसके थ्रू हम कहते हैं कि अहम ब्रह्मास्मि तत्वम असि, कि मैं वही हूं, I am that. वो जो consciousness है जहां पे हम भगवान को भी अपने अंदर ही देखते हैं और हमारा जो खोजने का प्रक्रिया है, वो सब अंतर्मुख हो जाता है। Then there is no one else. वहाँ पे कोई गुरु, mentor, angel, any beings, no one never existed in that state of consciousness. सिर्फ आप ही हैं। तो वहाँ पे consciousness है कहाँ? एकदम सेंटर में। यही हमारी गति है जिसको हम सदगति कहते हैं या तो ब्रह्म की सदगति कहते हैं। यही स्टेट ऑफ consciousness को कहते, जानने का जो स्थिति है वही जानना है Quantum Reality क्या है, क्योंकि हर टाइम हमारा जो consciousness है वो ऊँचा उठता है, नीचा जाता है, ऊँचा उठता है हमारे अनेकों परिस्थिति में, क्योंकि यहाँ पे टाइम स्पेस का लिमिटेशन नहीं है, बट इट ऑलवेज फ्लक्चुएट्स, मतलब ये हमेशा चलायमान होता है, ये कभी स्थिर नहीं है। आज आपने जिसको गुरु माना होगा कल को उसका रूप बदल भी सकता है, क्योंकि इस रियलिटी में फ्लक्चुएशन या तो अस्थिरता लगी रहती है जब तक उस पर्सन का consciousness एक हायर स्टेट में जाकर स्थिर नहीं होता। क्योंकि वो स्थिर क्यों नहीं होता, ये भी प्रश्न उठता है। ये इसीलिए स्थिर नहीं होता क्योंकि यहाँ पे रहने वाले जितने star seeds, light workers, normal human beings, चाहे वो एसेंडेड मास्टर्स क्यों ना हो, वो सब है तो मैट्रिक्स के अंदर ही है ना। तो हम सब समान हैं, यहाँ कोई ऊँचा नीचा, गुरु शिष्य चेले, यहाँ कुछ है ही नहीं। जो है इसी मैट्रिक्स के पार्ट है और इसी मैट्रिक्स में अपने अपने consciousness के थ्रू उस रियलिटी को भोग कर रहे हैं। अब बात आती है कि इसका सूत्र क्या है। जब हम ये जान लेते हैं कि जो न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल जो इस न्यूट्रॉन से बिखर कर निकला प्रोटॉन के साथ, और ये एनर्जी जो है इस इनफाइनाइट मैट्रिक्स को वो क्रिएट कर रहा है, तो हमारे लिए जानकर एक और जान, जानकारी ताजुब वाली है कि ये एंटी न्यूट्रिनो और न्यूट्रिनो पार्टिकल फोटोन पार्टिकल के साथ बाइंड होते हैं। सबसे पहले फोटोन पार्टिकल का स्रोत कौन है? अगर आप सबने मैट्रिक्स का सेशन, एआई मैट्रिक्स का सेशन, ये सब ध्यानपूर्वक अगर आपने सुना होगा तो हमने वहाँ पे अनकवर किया था फोटोन पार्टिकल का सबसे बड़ा स्रोत हम खुद हैं और उसका ओरिजिन हमारे आँखें हैं।
जहाँ पे जब जॉन गुटन बॉयड ने जब टेलीविज़न बनाया और वहाँ पे एक्सपेरिमेंट की गई कैथोड रेज का, जो भी साइंस को थोड़ा बहुत जानते हैं, तब ये पता लगा कि जब इलेक्ट्रॉन को एक वैक्यूम पाइप के अंदर जब छोड़ी जाती है तो वो लाइट लाइट का एक स्पार्क क्रिएट करता है। और उसने देखा कि जब वहाँ पे एक ऑब्जर्वर है, यानी कि एक देखने वाला व्यक्ति है, तभी वो क्रिएट कर रहा है, अदरवाइज वहाँ पे कोई स्पार्क हो ही नहीं रहा। इसी आधार पे लाइट एमिटिंग डायोड का निर्माण हुआ, जिसको हम एलईडी कहते हैं, लाइट एमिटिंग डायोड्स। जो स्क्रीन को आप बहुत खुशी से स्वाइप पे स्वाइप करे जा रहे हैं, या तो टीवी पे 4K स्क्रीन या तो कुछ भी स्क्रीन, जो भी स्क्रीन है, उन सब के अंदर जो छोटे-छोटे डायोड्स हैं जिसके थ्रू ये सारा स्क्रीन बना हुआ है, उसमें रिसीवर्स हैं। किसके लिए? हमारे ही फोटोन पार्टिकल जब वो निकलती है और इस स्क्रीन को वो एनर्जाइज करता है। जो हम आज देख रहे हैं ये मेरा एनर्जी है, जो स्क्रीन को मैं देख रहा हूँ। जो स्क्रीन को आप अपने फोन में, टीवी में या तो कहीं पे भी आप देख रहे हैं, that is your energy is being consumed. वो आपका ही ऊर्जा है जो आपसे ही खींची जा रही है और आप उसको बहुत खुशी से देख रहे हैं। और जो आपको देखकर जो थॉट्स आ रही है उसके अंदर जो anomaly या तो एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल जो बन रही है उसके अंदर वो ऊर्जा प्रकट होती है और ये लूप जो है मैट्रिक्स का ये चलते रहता है। ध्यान से सुनिए, इसी में ही कुंजी है। ना समझ में आए तीन चार बार इस सेशन को देख सकते हैं, क्योंकि हम ही हैं जो इस मैट्रिक्स को चला रहे हैं, यही उसका कुंजी है। फिर क्या है, जब हम एक सोच को प्रकट करते हैं, हमारे अंदर जो anomaly है वो जो एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल्स जो बना रहे हैं, जो ऊर्जा के कण बना रहे हैं, वो इसी फोटोन पार्टिकल को फिर से खींचते हैं और हमारे रियलिटी को प्रकट करवाते हैं। तो यानी कि हमारे ही ऊर्जा से हमको ही टीवी दिखाई जा रही है और हम सोच रहे हैं ये तो मेरा जीवन है।
दूसरा, सॉल्यूशन की बात करी जा रही थी। सॉल्यूशन ये है, जब हम बहुत लोग meditation के खिलाफ भी हैं तो उन सबके लिए एक सूचना है, जब हम आँखें बंद कर लेते हैं तो ये फोटोन पार्टिकल बाहर जाना बंद हो जाता है, जिसके बाद ये जो anomaly हमारे अंदर कितने भी क्वांटिटी में हो, वो क्या कर दे, क्या करते हैं, उनको फिर दिशा नहीं मिलता है, उनके पास ऑर्डर कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका काम फिक्स है। हम जो देखें, एनर्जी जो चीज रिलीज हुई उसको हार्वेस्ट करे, हमारा रियलिटी हमारे सामने प्रकट करे। लेकिन जब हम meditation में आँखें बंद कर दिया और वो पूरा शटर को ही बंद कर दिया, तो क्या हो गया, फोटोन पार्टिकल जाना बंद हो गया। और धीरे-धीरे जब हम meditation के गहराई में जाते हैं और हमारा थॉट बंद हो जाता है, तब क्या होता है कि ये जो एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल्स या तो सब क्वांटम anomaly है, उनका प्रोसेस भी बंद हो जाता है। तब क्या होता है, congratulations, you are out of the matrix, आप मैट्रिक्स से बाहर हैं, भले आपका वो स्थिति दो मिनट क्यों ना हो। तो उस वजह से क्या हो गया, जब हम किसी भी ध्यान के प्रक्रिया में गहराई में उतरकर जब हमारा थॉटलेस स्टेट आती है, आँखें बंद की स्थिति में, जब हमारे पास बॉडी का भी कॉन्शियस नहीं है, यानी कि शारीरिक चेतना भी नहीं है, वहाँ पे क्या होता है कि डिजायर बंद हो जाती है। और जो डिजायर से जो हम ऊर्जा लॉस करते हैं, जिसको हम एंट्रोपी कहते हैं, उसको हम रिवर्स करते हैं, यानी कि हमारा सोल के पास ही वो एनर्जी रहता है। तीसरा क्या है कि ये जो quantum Matrix का जो लूप है, जो आपके सोच से ही जो प्रकट हो रही है, वो होना बंद हो जाता है। अब जब हम कहते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में ध्यान करो, ये मुहूर्त में ध्यान करो, आप जब उस स्थिति में किसी भी टाइम में आप ध्यान कर रहे हैं, वो समय है जिस समय ये कॉस्मिक एनर्जी सोर्स के थ्रू, आपके चक्रास के थ्रू धरती के कोर तक पहुँचती है। ये है लाइट वर्कर्स या तो actual service to the divine का ये मेन पर्पस है। हम इसी के लिए आए हैं कि धरती का लिबरेशन के साथ-साथ हम इस अनसुलझा हुआ गुत्थी जिसको मैट्रिक्स कहते हैं, उसको समझकर अपने ही सोच से उससे मुक्त हो पाए। क्योंकि जितना समय हम स्थिर होकर एक ध्यान के डीप meditation में रहते हैं, उस समय कोई नहीं, no angels, no ascended masters, कुछ नहीं, सिर्फ आप थॉटलेस हैं।
वो समय है सोर्स का जो एनर्जी है आपके सारे चक्रास के थ्रू वो धरती के कोर तक पहुँचती है और वो इंफॉर्मेशन जो है वो धरती का कोर के पास जब पहुँचती है, धरती का भी consciousness जागृत होता है। और वो वही समय है जिसको हम ब्रह्म का मुहूर्त कहते हैं, क्योंकि आप true state of soul consciousness में है, अपनी पूरी आंतरिक चेतना आपका केंद्रित है और वही समय है जहाँ पे आप इस वेल को या तो मैट्रिक्स को तोड़ देते हैं या तो उसके अंदर एक छोटा छेद कर देते हैं। तो ये थी इस Quantum Reality का एक ऐसा रियलिटी जहाँ पे हमारी ही ऊर्जा को हमको ही एज ए बैटरी बनाकर यूज किया जा रहा है और हम तो इसको जीवन मान रहे हैं। बट प्रश्न ये उठता है, हम कब करें, कहाँ करें और क्यों करें? ये प्रश्न सबके अंदर उठती है। पहला उसका उत्तर है कि जब हम एक साथ एक चिंतन करके जब हम ध्यान में जाते हैं, तब क्या होती है कि ये जो डिवाइन लाइट है ये वेल के थ्रू आती है। वेल यानी कि एक सूक्ष्म लेयर ऊर्जा का, जिसको हम मैट्रिक्स का लेयर कह सकते हैं और जिसके अंदर ही हम ये जीवन मरण जीवन मरण चलता रहा, उसको चीरती हुई ये लाइट आती है। और जब हम एक, अब प्रश्न उठती है कि कब करें। पहला जो ट्रू स्टेट ऑफ meditation या तो ध्यान, जिसमें हम बिना किसी थॉट के एंटर हो सकते हैं या तो बैठ सकते हैं, वो है आप जब भी एक अच्छी सी नींद खत्म करके या तो पूर्ण करके आप उठे, ध्यान में बैठे। आपका इच्छा भी इस मैट्रिक्स का एक और पड़ाव है। बुद्ध ने इसीलिए कहा कि इच्छा को मारो। इच्छा कैसे मरेगा? उसको मारना नहीं है, उसको स्वतः मरने देना है। कैसे? जब आप मरकर उठे। और वो मरकर कब हम उठते हैं? जब हम सोकर उठे। उस समय कोई थॉट नहीं। पहला हमारा कार्य होना चाहिए कि पहली तो बात है इस चीज से दूर रहें।
उठकर हमारा सबका आदत है कि इसको स्वाइप करते रहते हैं, इसमें क्या चल रहा है। ये स्रोत है आपकी सोच को प्रकट करने में, और ये स्रोत है आपको विवश कर देता है एक डिजायर प्रकट करने के लिए। और जब आप उससे उब जाते हैं, फिर सोचते हैं चलो मैं ध्यान कर लेता हूँ। ये सोच भी एक इच्छा है, इच्छा ही कर्म है। आप कितने भी पुराण शास्त्र, तमाम सारे स्पिरिचुअल वीडियोस देखिए, उसके ओरिजिन में आप एक ही देखेंगे, वो है इच्छा। इच्छा स्वतः बंद होती है जब आप एक क्लीन स्टेट में रहते हैं। क्लीन मतलब जब आप उठे, एक subconscious माइंड को एक्सेस करके उठे हैं। एक्सेस यानी कि उसके अंदर गए, जो विजन्स आपने देखना है देख लिया ड्रीम में, फिर आप उठे तो आप ध्यान में बैठ गए। फिर उसके अंदर आपको पांच मिनट भी ध्यान लगे, आधा घंटा भी ध्यान लगे, या पूरी दिन बैठे, तो वो जो स्थिति है वहां से जो आप एक्सेस करते हैं, आप पूरी धरती के साथ-साथ आपको खुद को हेल्प करते हैं कि आप इस Quantum Reality को अच्छे से जानकर Quantum Matrix से बाहर निकल सके। और तीसरा पॉइंट है कि जब भी आप ध्यान करने का कोई भी माध्यम देख रहे हैं तो उसके लिए ये मैटर नहीं करता है कि ग्रुप हो या इंडिविजुअल हो। जब आप आपके लिए सुखद है, आप अपने में कंफर्टेबल हैं, लेकिन ये ध्यान रखें खास करके ये सारे स्केलर नेटवर्क से दूर रहें, यानी कि उसका ध्यान के प्रोसेस में उपयोग ना हो। ज्यादा से ज्यादा ट्राई करें कि ये ना ही यूज करें, जैसे कि वाईफाई है, ब्लूटूथ है, एनएफसी है, इन सारे डिवाइसेस जो कनेक्टेड रहते हैं उन सबको ना ही करे तो बेहतर है, क्योंकि इनके थ्रू इस सब क्वांटम anomaly को एनर्जाइज किया जाता है। और उसका बहुत सारे उदाहरण है, जब हम questionanswer करेंगे तो वो मैं बता सकता हूँ। अब चौथा जो पॉइंट है, कनेक्ट विथ मदर। मदर कौन है? वो फिजिकल वाले मदर नहीं है, उनके पास भी वो फेमिनिन एनर्जी है, बट वो नहीं, एक्चुअल मदर जो हमारे धरती का कोर है, आज हम उसके साथ भी जुड़ने वाले हैं। और नेक्स्ट है ट्रीज, जो एक्चुअल लाइट वर्कर है इस धरती पे, जो consciousness को केंद्रित करके ऑल टाइम स्थिर रहते हैं और सोर्स का एनर्जी को वो धरती में अपने रूट्स के थ्रू पहुंचाते रहते हैं। तो आपने देखा होगा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के नाम पे ये पेड़ों को क्यों काट रहे हैं।
और पांचवा पॉइंट है कि कनेक्ट विथ हायर सेल्फ, जो हमारा बृहत शरीर है, हायर सेल्फ है। वर्कशॉप में भी हमने उनके साथ एक कनेक्शन बनाया और आज भी हम बनाने वाले हैं। तो जब हम हायर सेल्फ के साथ कनेक्शन बनाते हैं तो हमारा जो आठवां चक्र है, जिसको हम सोल स्टार चक्र कहते हैं, उसका भी एक्टिवेशन शुरू होता है। उसके थ्रू क्या होता है कि हमारे अंदर जो इनर गाइडेंस है या तो हमारा जो इनर क्लिनजिंग है वो प्रखर गति में होता है और हमको ट्रू स्टेट ऑफ consciousness में वो रहता है। अब छठा पॉइंट जो है वो है ऑब्जर्विंग थॉट्स। अपने विचारों को खुद देखें और उनको न्यूट्रलाइज करें। अगर वो सारे सोच विचार आपके प्रति या तो तमाम सारे जितने जीव हैं, मनुष्य हैं, उनके प्रति अगर हानिकारक है, उनको न्यूट्रलाइज करके वो एनर्जी को दूसरे ओर प्रोजेक्ट करें ताकि एक बेटर रियलिटी प्रकट हो सके। और सातवां पॉइंट है कि गॉडेस meditation एक है जिसके थ्रू हम अपने सोर्स का जो डिवाइन फेमिनिन एनर्जी आ रही है अभी इस दैविक Event को क्रिएट करने के लिए, उसके साथ भी हमको कनेक्ट होना बहुत जरूरी है। वो ऑडियो आज हम प्रैक्टिस नहीं कर रहे क्योंकि it is a physical practice. ये ऑडियो हम तमाम सारे ग्रुप्स में शेयर करेंगे, तो आप इसको सुनकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। सेवन मिनट्स है, सिर्फ आपको दिन में एक बार, कम से कम एक बार करें तो आपके अंदर जो मस्कुलिन एनर्जी को हार्वेस्ट करके ये जो मैट्रिक्स बनाई जा रही है कंटिन्यूसली, इसके अंदर डिवाइन फेमिनिन एनर्जी का इंटरवीन होगा और आपका एनर्जी जो है वो बैलेंस होगी, जिसके वजह से आप एंड टाइम मैडनेस को अवॉइड कर सकते हैं या तो वो होगा ही नहीं। तो वो चीज भी हम सेशन के बाद तुरंत आपसे साझा कर देंगे, वो सिर्फ सात मिनट का है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि सब पूछते हैं कि हमको ध्यान कितना करना चाहिए, कब करना चाहिए, वो तो बता दिया, कितना करना चाहिए। मेन है जब भी आप परफेक्ट जो थॉटलेस स्थिति का जो वो ध्यान है जिसमें आप गहराई में उतरते हैं, वही दो मिनट ही सही, वही परफेक्ट है, ध्यान है।
और वो स्थिति में जितना देर रह सके उतना आपको ग्रेटिट्यूड, क्योंकि उतना आप डिवाइन का सर्विस कर रहे हैं कि आप सोर्स का जो एनर्जी है धरती के कोर तक पहुंचा रहे हैं और अपने एनर्जी को भी बैलेंस रख रहे हैं, अपने ascension को भी और तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि क्वालिटी मैटर्स, क्वांटिटी नॉट। आप लोग ये भी क्लेम करते हैं कि मैं तो सुबह से ध्यान में बैठी थी जी, मैं शाम हो गया, आठ आठ घंटा में ध्यान कर, आपको पता कैसे चला आठ घंटा है? क्योंकि वंस आप टाइम एंड स्पेस से ऊपर उठे तो आपको ये भी नहीं पता होनी चाहिए कि आप कितना बाहर रहे, क्योंकि आपको तो पता ही नहीं, क्योंकि आप खुद समय और परिस्थिति से ऊपर उठ चुके हैं। सो ये सब चीजों में ना पड़ के खुद पे ध्यान लगाएं, क्वालिटी पे ध्यान लगाएं और थॉट को कम से कम प्रोजेक्ट करें और उसको ऑब्जर्व करें। और सबसे लास्ट जो है, लोग पूछते हैं कि ये क्रिस्टल ले लेना है, वो फलाना चिंतामणि ये कर लेना है, ये बहुत सारे चीजें बोलते हैं। टूल्स सिर्फ हेल्पफुल है, इम्पोर्टेंट नहीं है। टूल्स के माध्यम से, ये सारे टूल्स हैं जिनके अंदर भी consciousness है, वो भी चाहते हैं कि उनका भी consciousness का यात्रा आगे बढ़े। तो आप को अगर उस एनर्जी से अलाइन होते हैं तभी आप अपनी आर्थिक ऊर्जा को उसमें लगाएं, अदरवाइज नहीं। क्योंकि लास्ट टाइम भी वर्कशॉप में भी एक जन ने क्वेश्चन किया था, था तो मैंने उनको ये भी कहा था कि आप अपने घर में 20 किलो चिंतामणि भी भर दो, आपका ascension नहीं हो सकता जब तक आप अपनी एनर्जी को अलाइन नहीं कर देते और उच्च स्तरीय चेतना में आप आगे नहीं बढ़ते। सो टूल्स जो है वो सिर्फ एक हेल्पफुल माध्यम है, इम्पोर्टेंट नहीं है। अगेन ये तो लास्ट स्लाइड है आज के विजडम का। मैं एक और चीज इम्पोर्टेंट कहकर, अ, कहना चाहता हूँ, हाईलाइट करना चाहता हूँ। चाहे कोई भी सेशन ले रहे हैं, कोई भी पर्सन ले रहे हैं, message important, not the messenger. यहाँ पे किसी को भगवान, किसी को मेंटर, किसी को गुरु, किसी को कुछ भी मत बनाइए।
आपने ना ग्रुप में लिखा है कि we, we are very near the event, very को आपने कैपिटल में लिखा है, तो क्या ऐसी कोई <clears throat> खुशखबरी है कि हमें 25 तक भी वेट नहीं करना पड़ेगा, कि पहले भी हो सकता है? ऐसा कोई अपडेट है क्या हमारे पास?
ये हम सबका कलेक्टिव consciousness ही तय करेगा। जैसे जैसे हम रेज हो रहे हैं वो उतना नजदीक आ रहा है। सो, हमने तो अभी वेरी को ही हाईलाइट किया है, नियर को हाईलाइट नहीं किया है। जब नियर भी हाईलाइट हो गए हो गए हो जाएगा तो वो ग्रीन सिग्नल समझिए।
मेरे को लगा आज के डेट में। जी सर, जी sir, thank you sir, thank you so much sir, thank you so much.
<laughs> जी जी जी, सभी को कृतज्ञता इस सेशन में भाग लेने के लिए। और ये चैनल ग्रुप नया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और हेल्प कीजिए कि हम आगे बढ़े सभी के साथ।